असलाम अलेकूम प्रोग्राम वीडियों के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट रिम्शा अवान नजबी 1947 में पाकिस्तान की क्याम के बाद 1956 में पहले कॉंस्टिटूशन में औरत को यह हग दिया गया कि वोट डाल सकती है लेकिन आज की औरत ना सिर्फ वोट डाल सकती है बलके प्राइम मिनिस्टर, फेडर मिनिस्टर, ओपोजिशन, लीडर और इसके साथ ही साथ आर्मी के भी आला रुत्बर पर फाइज है ऐसी यह खातून मेरे साथ माजूद है जिन्होंने ना सिर्फ औरत के तहफूश के लिए अपनी आवाज बुलंद की बलके उनके तहफूश के लिए कनून साथ इसमली में बैठके कवानीन भी बनाए है हमारे साथ माजूद है मुस्तरज जमशेच चीमा सहीबा जोके रुकन है पंजाब इसमली की और तर्जमार है पंजाब हकूमत की उन्हें वेलकम करते हैं वेलकम मैं थेक्यों सोमाच आपना कीम्ती टाइम दिया अच्छा बच्पन सही शॉक था कि जब मैं बड़ी हो जाओंगी जब हर बच्चे को शॉक होता है कि मैं बड़ी हो कर दो बनोगा आपको यह शॉक था कि मैं एक दिन बड़ी हो के कनून साथ इसमली में बैठके और कि लिए करून बनाओंगी या किसने मोटिवेट किया बहुत शुक्रिया आपका मैं आपकी शुकर गुजारूं इससे बहुत अच्छा रहता है हम पबली के नुमाइंदे है कि हमारी एक्चुल थॉट क्या है हम कैसे पॉलिटिक्स में आई पॉलिटिक्स की अगर हम बात क मतलब मददगार साबित हुआ कि आपके हजबंड भी प्रफेशन केरी करें आप बैसिकली इससा प्रफेशन तो हमारा हम होली सोली बिजनस कम्यूनिटी से हैं बाट इसको ने खिदमत के लिए चूज किया मसला के जो पाकिस्तान जिर मसाहिल से गुजर रहा था अगर हम 2010 क करें तो उस वक्त कोई होप नहीं समझ आती थी नाउमीदी ज्यादा थी चीमा साब ने प्रैक्टिकली जॉइन किया उसके बाद मैं सिरफ शुरू में उनके हलके की हद तक काम करती थी देन पार्टी केम तो नो कि अच्छा एक तो बड़ी जबर्दस वरकर है अच्छा ए तो मेरा पहला बेटा वो तो उसकी अभी वोज लाइक कुछ मंट का तो मेरे लिए मुश्किल था जी चैलेंजिंग था लिन दे प्रोच चीमा साब एगान एंगें कि आप नहीं चाहते उन्हों आप नहीं चाहते कि यह सियासत में आए तो चीमा साब बेसिकली अगर मैं ब अगर मैं आए तो मतलब हर कामियाब मर्द के पीछे जो और आप निकालते हैं कि आप लड़ें आप ना सरिफ खवातीन के लिए लड़ती हैं बलकि उनकी कवानीन भी बनाती हैं इसके बारे में क्या कहेंगे हैं हमारा स्लोगन चुके चैंज था सुसाइटी में सिस्टम मे उसमें जो सबसे ज्यादा आज भी जिस वक्त हम बात कर रहे हैं जो चेंज लाने की जरूरत है खवातीन को प्रोटेक्शन खवातीन से रिलेक्टिव चीजों में बहुत रिक्वाइरमेंट है इस लाइक यह तो पूरे सब कॉंटिनेंट का इशू है अब हमारे सुसाइट के मैं जितना करीब से देखती हूँ औरत का काम करना जॉब करना रिलेट करते हैं लोग फैनेशल हेल्थ से जिस एपसलूटली रॉंग कि जिस हम जुरूरत नहीं पैसे इतना है और एक इंसल्ट समझी जाती कि अगर लड़कियां काम करेंगी तो क्या मतब इनके घर में को प्राब्लम है यह बहुत बड़ी ट्रेजडी है केरियर और प्रफेशन बिल्डिंग की तरफ तो कोई आता है नहीं कि उनका एक केरियर बिल्डिंग भी है उसमें फिर आगे बात आ जाती है स्टेट की आपके कवानीन की के वियर वरकिंग ऑन इट काफी सारी चीज़ों प अगर आप में बिल्डिंग का शेर्वोल्डर बनाना है हमने बच्चियों को अगर हम में अबने यूनिवस्टी में हम देखे तो अलमूस्ट एक वल नंबर हो गया है तो हमें उस एक्वल नंबर को एक्वल ऑपर्चुनिटिमें कन वार्ट करना है ताके वह कारामद शेहर और कारामत शहरी मतलब सबसे पहला बैनेफिशरी तो फैमिली होती है इफ लेड़ी शीज एर्निंग शीज वरकिंग लेड़ी तो उसका इंपक्ट आता है लाइफ पे लेकिन जो हम लोग जो वरकिंग में हैं हमारी रिस्पॉनसिबिलिटी थोड़ी ज्यादा बड़ी आ जा कुर्बानी की ज्यादा रिस्पॉनसिबिलिटी शो करने की जरूरत है तो वी निएट तू पैशली खवातीन को रिस्पॉनसिबल खवातीन को वी नीज़ शो बैलास बीहैवियर कि हम आप से मुकाबला नहीं करने जा रहें बट हम आपकी साथ साथ चलेगे जब यह बात रेस रियल लाइफ में रेस की कोई गुंजाइश नहीं है उसमें अगर आप एक दूसरे के साथ क्यूं आप दुनिया की सारी एक गाड़ी के दो पही और अगर एक पही आगे निकलता है तो वह एक्सिडेंट होना ही होना है वह गाड़ी उल्टे ही उल्टे की सो इसलिए बैलेस करके साथ चलना चाहिए ना कि एक रेस लगाने चाहिए हमें हाथ से हाथ मिला के आगे बढ़ना है वुमिन की अगर प्रफेशनलिजम के लिए सबसे इसे ग्रो करने के जुरूरी है कि एक हरास्मेंट फ्री इंवार्मेंट उसे दिया जाए तो इसके बारे के अकि इंगानेंट के लिए लिए हमें वहने को इनवयर्मेंट दियाना है कि खुदानाखास्ता अनको आपको पता ए विझाति हमारे health career का सबसे बड़ा मेजर इस्यों हमारे सुचाइटि का एस्यद्छइए का हाईरे मशुद हैं कि हमारे पास कामाने मुझूद हैं हमार बच्चियां हाइलाइट हो जाएंगी मैं उन बच्चियों को एप्टीशियट करती हूँ जिन्हों ने यह पॉइंट आउट किया उन्होंने आने वाली पता नहीं कितनी बच्चियों की जिंदगयां बचाई और उन तमाम पेरेंट्स को नोंने सेंसिटाइज किया जो स्कूल के अंदर बच्चों या बच्चियों को भेज कि समझते हैं कि अपनी रिस्पॉनसिबिलिटी पूरी कर दी क्या हमने वह रिस्पॉनसिबिलिटी जो पेरेंट होने की वज़़ा से अल्ला ने अमारे ओपर लागू की है जिसका हमारे से सबसे पहले सवाल पूछा ज हो फरक पर्ड़ जाता है तो यंग बचिया हमारी मा ये किदर बजी हैं कहां बजी है कि वह उनकी साथ बलatti decor के बच्चियां कितनी बड़ी ट्राइजदी ट्रॉमा से चुजर रही है, एज्यूकेशन या- سमझ करने पा रही है सो इसमें पहली है पहली आती है ias female के साथ भ पहले लोगों के के जो पॉइंट आउट करता था मारा वो ही जाता था जलील भी हो जाता था इंसाफ भी नहीं मिलता था हम रियासत आपके मुदई बनेंगे हम रियासत आपको जस्टिस प्रॉइड करेंगे हम आपके वकील भी बनेंगे सब कुछ करेंगे लेकिन अप्लिके अब इन लोगों ने देखें उन बच्चियों ने हाइलाइट किया जैसे हमारे एजुकेशन मेनिस्टर निसीम साब ने भी नोटिस लिया उन्होंने रिक्वेस्ट करनी पड़ी फिर मैंने भी एक दो टॉक शो के अंदर ये रिक्वेस्ट की कि खुदारा अप जब तक नहीं कि देंगे उनके खिलाफ कर्वाई एक्चुल वो तो एक कार्वाई तो स्कूल ने कर दी कर दी कि उन्होंने फाइर कर दिया लेकिन बात इतनी नहीं होने जाएए उनको कानून के मताबिक कड़ी से कड़ी सजाएं मिलना इस लिए जरूरी है इसे लोगों को नहीं जॉब ना कर सके और फिर यह मैसिज उन लोगों के लिए जाए जिनकी इंटेंशन ऐसी है यह जिनके बारे में अभी तक किसी ने हाइलाइट नहीं किया लेकिन वह भी इनी तरह के जराइम में मुलाविस हैं सो बहुत सरी चीज़े अलहम्दलिल्ला हमने की जैसे जै एक रिस्पॉंसिबिलीटी को इन्जॉई करती हैं और इसके साथ इसाथ खावतियं को क्या पेगाम देना चाहेंगी देखें एक मैं बात बताओं सक्सेस आती तब है जब आप अपने काम को इन्जॉई करके करें पैशन के साथ करें और देखें जिस मैं जिस काम में हूं इस नोड़ पोफेशन ये तो वेलफेर खिदमते खल्क और 24-7 की जॉब है जिसमें एंड अफ देदे हमें मिलता भी कुछ नहीं तो उसके लिए आपके जजबा और आपका कोई टागेट जो आपने गोल वो होना जरूरी है वो होगा तो वो आपकी मोटिवेशन रहती है म मैं आपको इमान से बताओं कि आपको अल्ला ताला ने जिस जिम्मादारी में डाला उसको इन्जॉई करके करें यह कितने ऐसे लोग है जिनको यह आपरचुनिटी नहीं मेले बिल्कुल सो मेरा तमाम अपनी बेटियों बहनों और जो माईं हैं उनके यह मैसीज है माओं के प्लीज अपनी बच्चियों के फिकर करें जब आपकी एक बच्ची काबिल हो जाएगी मैं आपको एक एक ग्जेम्पल देती मैं टिपिकल गाओं के घराने से हूं राजपूत फैमिली से होगर मेरी माने मुझे ना पढ़ाया होता जहेज की फिकर की होती तो आज मैं इस म वीमन इंपावर्मेंट के दाई हैं मतलब और हमारी खांदान में, हमारी फैमिली में, और मर्द में कोई फरक नहीं हैं उसकी वज़ा यह है के हमारी तरबितों में भी अल्ला ताला ने वह रखा कि हम अपनी बेटियों की तरबियत ऐसे करें कि हो अपने मर्द का, अपने भाई का जो रिष्टे अल्ला ने दिये हैं उनका बोज हम बांटे ना कि हम बरतरी लेने के लिए कुछ कर रहे हूं इज़त मिल जाती है इस पैकेज आपकी नियद ठीक है आप सकसेस्फुल हो आपने सारी चीजों को बैलनस रखा हुआ है तो इन डिटर्न आपकी सकसेस नज पहुंचती है तो उनको समझ नहीं आती मुझे यह लगता है वगलतियां करती है जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों का रस्ता भी रुकता है हमने मिल के आगे बढ़ना है और इन्शाला ताला जो मैं देख रही है हमारी आज की बच्चियां ज्यादा कॉन्फिडेंट है अच्छे माक्स ले रही है टॉपर ज्यादा बच्चियां है कि सुच भी ग्रूम किया है लेकिन आज से दस साल पहले देख रही है तो वह इन्शाला जब अब सिर्फ और सिर्फ शादी करने का शौक नहीं है जब दस से बी साल पहले लड़की को शुरू से मारी यह सिकाती करनी है बच्चियों की टाइम पर करनी है आगे फैमली और यंटेट भी उन्हें बनाना यह वही बट कुछ ऐसे नहीं के करियर में डूब के आप अपनी फैमिली को या अपनी फैमिली लाइफ को मिस कर रहे हो तो बैलनस रख के चले तरबियत बच्चियों की माएं ऐसी कर आए उस पेस खड़े हो जाए तैंकियो सो माइडम आप ते इतनी अच्छी बातें की और इतना अवेर किया हमारी खवातीन को कि वह भी आगे बढ़ें और जो है मर्दों के शाना बशाना हिसा लें जी तो नाजरी नहीं हमारे साथ मजूद थी मुसरर जमशे चीमा सहीबा औ आप जो परफेशन औरते हैं उनकी जिम्हादारी है कि वह अपने क्रेक्टर से अपनी सोच विचार से दूसरों को इतना इंप्रेस करें कि वह भी अपनी बेटियों को बाहर निकलने की और जिम्हादारी अठाने की इजाज़त दे इसके साथ ही मुझे जाज़त दीजे अ अलाहफेज.